कौन आया है?
मामा और मामी जी आए हैं।
आओ भैया भाभी, आप कैसी हैं?
मामा जी, ये दोनों कौन हैं? ये दोनों पंडित जी के बेटा बेटी हैं।
पंडिताइन के पास इन्हें भेजना है, वे आजकल यहाँ आई हुई हैं। इन सारी बातों में स्त्रीलिंग पुल्लिंग शब्दों का कितना अच्छा मेल हुआ है, कैसे बताती हूँ। मामा, भैया, पंडित, बेटा शब्द बता रहे हैं कि ये सभी पुरुष हैं और मामी, भाभी, पंडिताइन और बेटी बता रहे हैं कि ये स्त्रियां हैं। अर्थात ये शब्द स्त्री और पुरुष वर्ग की पहचान करा रहे हैं। शब्दों का यही रूप लिंग कहलाता है। लिंग का अर्थ है चिन्ह या पहचान का साधन। शब्द के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि वह पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का, उसे लिंग कहते हैं। लिंग के भेद। हिंदी में लिंग के दो भेद होते हैं। पहला पुल्लिंग, दूसरा स्त्रीलिंग। प्रत्येक संज्ञा शब्द या तो पुल्लिंगवाची होगा अथवा स्त्रीलिंगवाची, क्योंकि बिना लिंग से जुड़े वह वाक्य में प्रयुक्त नहीं हो सकता। पुल्लिंग पुरुष या नर जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे बैल, शेर, बंदर, फल, पेड़, गायक, पानी, विद्यालय। पुल्लिंग शब्दों की पहचान। निम्नलिखित वर्गों के शब्द प्रायः पुल्लिंग के रूप में प्रयुक्त होते हैं। इनके कुछ अपवाद भी देखने को मिलते हैं। दिनों के नाम सोमवार, मंगलवार, बुधवार। हिंदी महीनों के नाम आषाढ़, श्रावण, कार्तिक। ग्रहों के नाम शनि, चंद्र, बृहस्पति, रवि, मंगल, सूर्य। देशों के नाम भारत, अमेरिका, नेपाल आदि। पर्वतों के नाम अरावली, हिमालय, कैलाश आदि। सागरों के नाम प्रशांत महासागर, हिंद महासागर आदि। अनाजों के नाम चावल, बाजरा, गेहूं, चना आदि। मक्का, ज्वार, रागी, मूंग, अरहर आदि इसके अपवाद हैं। वृक्षों के नाम अशोक, पीपल, बरगद, शीशम आदि। इमली इसका अपवाद है। रत्नों व धातुओं के नाम हीरा, पन्ना, मूंगा, मोती आदि। चांदी इसका अपवाद है। द्रव पदार्थों के नाम पानी, तेल, घी आदि। लस्सी, कॉफी, चाय इसके अपवाद हैं। शरीर के अवयवों के नाम माथा, कान, आंख, नाखून, हाथ आदि। आंख, नाक, जीभ, कलाई, कोहनी आदि इसके अपवाद हैं।
वर्णमाला के अक्षर अ, आ, क, ख आदि। इ, ई, री इसके अपवाद हैं। समूहवाची शब्द दल, कुटुंब, परिवार, संघ, गुच्छा, झुंड आदि। प्राणीवाचक शब्द आदमी, युवक, वृद्ध, शेर, मोर, सांप, कछुआ आदि। आ, आव, पन, आपा, त्व, औड़ा आदि प्रत्ययों से बनने वाले शब्द। घड़ा, बहाव, बचाव, बचपन, बुढ़ापा, मनुष्यत्व, महत्व, हथौड़ा आदि। स्त्रीलिंग। स्त्री या नारी जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे गाय, गिलहरी, गायिका, धरती, नदी, जीभ, नर्तकी, दुल्हन। उपर्युक्त शब्द स्त्री जाति का बोध करा रहे हैं, अतः ये सभी स्त्रीलिंग शब्द हैं। स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान। निम्नलिखित वर्गों के शब्द प्रायः स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होते हैं। इनके कुछ अपवाद भी देखने को मिलते हैं। भाषाओं के नाम संस्कृत, तमिल, कन्नड़। लिपियों के नाम देवनागरी, ब्राह्मी, फारसी, रोमन, गुरुमुखी आदि। तिथियों के नाम प्रथमा, द्वितीया, तृतीया आदि। नदियों के नाम गंगा, यमुना, कावेरी आदि। नक्षत्रों के नाम रेवती, मृगशिरा, रोहिणी आदि। भोजन या मसालों के नाम रोटी, पूरी, सब्जी, हल्दी, मिर्च आदि। शरीर के कुछ अंग आंख, नाक, ठोड़ी आदि। कुछ हथियारों के नाम बंदूक, तलवार, कटार आदि। संस्कृत की इकारांत संज्ञाएं प्रायः स्त्रीलिंग होती हैं। रीति, तिथि, उन्नति, अवनति आदि। संस्कृत की आकारांत और उकारांत संज्ञाएं स्त्रीलिंग होती हैं। यात्रा, घृणा, माला, दया, प्रार्थना आदि। ई, नी, आनी, आई, इया, इमा, री प्रत्यय युक्त शब्द प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं। खिड़की, भलाई, अच्छाई, बुनाई, चिड़िया, लालिमा, कबूतरी, लिखावट आदि। पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के नियम। अ तथा आ को ई करने से पुल्लिंग स्त्रीलिंग। नर, नारी, नाला, नाली, दास, दासी, बकरा, बकरी, चाचा, चाची, तरुण, तरुणी, ब्राह्मण, ब्राह्मणी। अ तथा आ को ईया करने से बंदर, बंदरिया, बेटा बिटिया, चिड़ा चिड़िया, खाट खटिया, लोटा लुटिया, चूहा चूहिया, डिब्बा डिबिया। आनी जोड़ने से पुल्लिंग स्त्रीलिंग, देवर देवरानी, नौकर नौकरानी, सेठ सेठानी, इन या आइन जोड़ने से पंडित पंडिताइन, सांप सांपिन, माली मालिन, ठाकुर ठकुराइन, तेली तेलिन, जोगी जोगिन। नी जोड़ने से ऊंट ऊंटनी, सिंह सिंहनी, भील भीलनी, जाट जाटनी। आ जोड़ने से सुत सुता, वृद्ध वृद्धा। अध्यक्ष अध्यक्षा, प्रिय प्रिया, आचार्य आचार्या, भवदीय भवदीया। इका जोड़ने से लेखक लेखिका, नायक नायिका, सहायक सहायिका, शिक्षक शिक्षिका, गायक गायिका, संपादक संपादिका, संचालक संचालिका। ता का त्रि करने से नेता नेत्री, दाता दात्री, अभिनेता अभिनेत्री, निर्माता निर्मात्री। मान और वान का मति और वती करने से बुद्धिमान बुद्धिमती, गुणवान गुणवती, पुत्रवान पुत्रवती, रूपवान रूपवती, भगवान भगवती। इन्हीं जोड़ने से स्वामी स्वामिनी, यशस्वी यशस्विनी, तपस्वी तपस्विनी, हाथी हथिनी। नित्य पुल्लिंग तथा नित्य स्त्रीलिंग शब्दों में मादा तथा नर जोड़ने से नित्य पुल्लिंग स्त्रीलिंग तोता मादा तोता, खरगोश मादा खरगोश, मच्छर मादा मच्छर, कौवा मादा कौवा, भेड़िया मादा भेड़िया, कछुआ मादा कछुआ, उल्लू मादा उल्लू। नित्य स्त्रीलिंग पुल्लिंग कोयल नर कोयल, मछली नर मछली, छिपकली नर छिपकली, गिलहरी नर गिलहरी, मक्खी नर मक्खी, मैना नर मैना, मकड़ी नर मकड़ी। पूर्ण रूप से परिवर्तित होने वाले पुल्लिंग स्त्रीलिंग आदमी औरत, वर वधु, विधुर विधवा, कवि कवयित्री, भाई बहन या भाभी, पुरुष स्त्री, राजा रानी, वीर वीरांगना, बैल गाय, बिलाव बिल्ली, पति पत्नी, सम्राट सम्राज्ञी, विद्वान विदुषी, पिता माता, ससुर सास। वचन।
शिल्पी, देखो सब बच्चे वॉलीबॉल खेल रहे हैं, लेकिन एक बच्चा उदास बैठा है। तुम क्यों नहीं खेल रहे?
मेरे पास कई सीटियाँ थीं, सब गिर गईं, एक सीटी भी नहीं है।
कोई बात नहीं, मेरे पास सुंदर खिलौने हैं, तुम कोई भी खिलौना ले लेना।
ठीक है।
वाह, शिल्पी तो बहुत अच्छी लड़की है। उसने उदास बच्चे को खुश कर दिया। चलो इनकी बातों से वचन सिखाती हूँ। इन शब्दों को ध्यान से देखिए। बच्चा, बच्चे, सीटी, सीटियां, खिलौना, खिलौने। इनमें बच्चा, सीटी और खिलौना से एक व्यक्ति और एक वस्तु का बोध हो रहा है। बच्चे, सीटियां और खिलौने शब्दों से एक से अधिक व्यक्तियों और वस्तुओं का बोध हो रहा है। वस्तुओं और प्राणियों की संख्या का बोध कराने वाले शब्दों का यह रूप वचन कहलाता है। संज्ञा आदि शब्दों के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का पता चलता है, उसे वचन कहते हैं। वचन के भेद। हिंदी में वचन के दो भेद हैं, एक वचन, बहुवचन। एक वचन शब्द के जिस रूप से किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु या पदार्थ के होने का बोध हो, उसे एक वचन कहते हैं। जैसे फूल पर तितली मंडरा रही है, पिल्ला सो रहा है, तोता मिर्च खा रहा है। उपर्युक्त वाक्यों में फूल, तितली, पिल्ला, तोता, मिर्च शब्द एक का बोध करा रहे हैं, अतः ये एक वचन है। बहुवचन शब्द के जिस रूप से किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी या पदार्थ के एक से अधिक होने का बोध हो, उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे क्यारियों में फूल खिले हैं, बच्चे पतंग उड़ा रहे हैं, चिड़िया जाल में फंस गई हैं। उपर्युक्त वाक्यों में क्यारियों, फूल, बच्चे और चिड़िया शब्दों से उनके एक से अधिक होने का बोध हो रहा है, अतः ये शब्द बहुवचन है। वचन की पहचान संबंधी कुछ नियम। हिंदी में अनेक बार विकारी शब्दों के रूप को देखकर उनके वचन का अनुमान लगाना कठिन होता है। ऐसी स्थिति में वचन की पहचान इस प्रकार करते हैं। एक वचन से बहुवचन बनाते समय संज्ञा शब्दों का रूप बदल जाता है, जैसे बच्चा, बच्चे, पिल्ला, पिल्ले आदि। इसलिए वाक्य में शब्द के प्रयोग को देखकर उसके वचन का पता लगाया जाता है। जैसे इस बच्चे का पिता कौन है, यहाँ बच्चे एक वचन है।
बाहर बच्चे शोर कर रहे हैं। यहाँ बच्चे बहुवचन है। अनेक बार कुछ शब्दों के रूप में परिवर्तन नहीं होगा, जैसे फूल, कमल, पेड़ आदि। ऐसे शब्दों में वचन की पहचान वाक्य में प्रयुक्त क्रियापदों से होती है, जैसे मेरे बगीचे में आम का पेड़ है। मेरे बगीचे में आम के पेड़ हैं। आदरार्थ बहुवचन, आदर प्रकट करने के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग किया जाता है, जैसे गुरुजी आ रहे हैं, माताजी खाना बना रही हैं। आँसू, बाल, लोग, होश, दर्शन, प्राण, हस्ताक्षर, समाचार आदि शब्दों का प्रयोग बहुवचन में ही होता है। धातुओं का बोध कराने वाली जातिवाचक संज्ञाएँ तथा भाववाचक संज्ञाएँ एक वचन में प्रयोग की जाती हैं, जैसे प्रेम से सभी को जीता जा सकता है, चांदी सस्ती हो गई है। घी, चाय, पानी, दही, वर्षा, आकाश आदि एक वचन में प्रयुक्त होते हैं, जैसे पानी बरस रहा है, आज आकाश बिल्कुल साफ है। समूहवाचक संज्ञाओं, भीड़, परिवार, झुंड, दल आदि का प्रयोग एक वचन में होता है, जैसे जनता ने कुछ करने की ठान ली है, मेले में भीड़ बढ़ती ही जा रही थी। कई बार जातिवाचक शब्द एक वचन में ही बहुवचन का बोध कराते हैं, जैसे नागपुर का संतरा बहुत प्रसिद्ध है, उनके पास लाखों रुपया है। वचन परिवर्तन के नियम, आकारांत शब्दों के आ को ए में बदलकर एक वचन बहुवचन, तोता तोते, लड़का लड़के, छाता छाते, कुर्ता कुर्ते, खीरा खीरे, गमला गमले, पंखा पंखे, घोड़ा घोड़े, बच्चा बच्चे, जूता जूते, पैसा पैसे, कौवा कौवे, ताला ताले, मेला मेले। अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अ को ए में बदलकर पुस्तक पुस्तकें, बेल बेलें, कमीज कमीजें, रात रातें, भेड़ भेड़ें, मेज मेजें। आंख आंखें, बोतल बोतलें, नहर नहरें, सड़क सड़कें। इकारांत शब्दों के ई के आगे या जोड़कर जाति जातियां, पंक्ति पंक्तियां, रीति रीतियां, लिपि लिपियां, तिथि तिथियां, समिति समितियां। इकारांत शहरों के ई को ई में बदलकर और या जोड़कर नदी नदियां, तितली तितलियां, मछली मछलियां, मिठाई मिठाइयाँ, बकरी बकरियाँ, मक्खी मक्खियाँ, रोटी रोटियाँ, लड़की लड़कियाँ, दवाई दवाइयाँ। या को या में बदलकर गुड़िया गुड़ियाँ, पुड़िया पुड़ियाँ, डिबिया डिबियाँ, चिड़िया चिड़ियाँ, खटिया खटियाँ, चूहिया चूहियाँ। आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों में ए जोड़कर एक वचन बहुवचन, माता माताएँ, कथा कथाएँ, भावना भावनाएँ, लेखिका लेखिकाएँ, भाषा भाषाएँ, कविता कविताएँ, रचना रचनाएँ, गाथा गाथाएँ, अध्यापिका अध्यापिकाएँ, सभा सभाएँ। उकारांत ऊकारांत एवं औकारांत स्त्रीलिंग शब्दों में ए जोड़कर वस्तु वस्तुएँ, वधु वधुएँ, धेनु धेनुएँ, ऋतु ऋतुएँ, जन लोग वृंद गण जोड़कर मुनि मुनिगण, विद्यार्थी विद्यार्थीगण, मजदूर मजदूर लोग, पक्षी पक्षीवृंद, विद्यार्थी विद्यार्थीगण, मंत्री मंत्रीगण, छात्र छात्रवृंद। कारक। दादी, रानी लक्ष्मीबाई पर एक कविता याद करनी है, क्या आपको आती है? हाँ, सुनाती हूँ। सिंहासन हिल उठे, राजवंशों ने भ्रिकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी। भाई, कविता सुनकर तो मन जोश से भर गया। बच्चों, कविता की पंक्तियों में आए कुछ शब्दों पर ध्यान दीजिए। ने, में, से, की, को, ये शब्द अपने साथ आए शब्दों का संबंध अन्य शब्दों से जोड़ रहे हैं। शब्दों के आपसी संबंध को बताने वाले ये शब्द कारक हैं। संज्ञा या सर्वनाम के जिन रूपों से उसका क्रिया या वाक्य के अन्य पदों के साथ संबंध प्रकट होता है, उन्हें कारक कहते हैं। परसर्ग। वाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का अन्य शब्दों से संबंध दर्शाने वाले चिन्हों को परसर्ग कहते हैं। इन्हें विभक्ति चिन्ह या कारक चिन्ह भी कहते हैं।
कारक के भेद। मुख्य रूप से कारक के छह भेद होते हैं। पहला कर्ता कारक, दूसरा कर्म कारक, तीसरा करण कारक, चौथा संप्रदान कारक, पांचवा अपादान कारक, छठा अधिकरण कारक। कुछ लोग निम्नलिखित दो भेदों को भी कारक के अंतर्गत रखते हैं। पहला संबंध कारक, दूसरा संबोधन कारक। नीचे दी गई कारक तालिका से इन सभी कारकों को संक्षेप में समझा जा सकता है। कारक, परसर्ग, पहचान, कर्ता, क्रिया को करने वाला, ने, कौन, किसने, कर्म, जिस पर क्रिया का फल पड़े, को, क्या, किसको, करण, जिस साधन से क्रिया हो, से, के द्वारा, किससे, किसके द्वारा, संप्रदान, जिसके लिए क्रिया की जाए, के लिए, को, किसके लिए, किसको, अपादान, अलग होने के अर्थ में, से, कहाँ से, किससे, संबंध, अन्य पदों से संबंध, का, के, की, रा, रे, री, किसका, किसके, किसकी, अधिकरण, क्रिया का आधार, में, पर, किसमें, किस पर, कहाँ पर, संबोधन, हे, अरे, ओ, कर्ता कारक। प्रत्येक क्रिया के साथ कर्ता अवश्य होता है, क्योंकि बिना कर्ता के क्रिया हो ही नहीं सकती। कर्ता प्रायः कोई मनुष्य या प्राणी होता है, जैसे पिताजी ने दुकान से पुस्तकें खरीदी, कुत्ता भौंक रहा है, लड़का गेंद खेल रहा है। इन उदाहरणों में पिताजी, कुत्ता और लड़का क्रिया के कर्ता हैं, अतः ये कर्ता कारक हैं। कर्म कारक। राकेश दूध पी रहा है, माँ समाचार सुना रही है, दादी ने नेहा को कहानी सुनाई। उपर्युक्त वाक्यों में दूध, समाचार, नेहा, कहानी शब्द क्रिया से सबसे अधिक प्रभावित हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि ये कर्ता के सबसे अधिक प्रिय भी हैं। इनको कर्म कहा जाता है। अतः कहा जा सकता है, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप पर क्रिया का फल पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। इसका परसर्ग को है। कर्म दो प्रकार के होते हैं, मुख्य कर्म और गौण कर्म। जिस वाक्य में एक ही कर्म प्रयोग होता है वह मुख्य कर्म ही होता है, मगर जब एक ही वाक्य में दो कर्म प्रयोग होते हैं उनमें एक मुख्य और दूसरा गौण कर्म होता है। दादी ने नेहा को कहानी सुनाई। इस वाक्य में मुख्य और गौण दोनों ही कर्म प्रयोग हुए हैं। जहां दो कर्म प्रयोग होते हैं उनमें प्राणीवाचक कर्म गौण कर्म होता है और अप्राणीवाचक कर्म मुख्य कर्म होता है। उपर्युक्त उदाहरण में नेहा गौण कर्म तथा कहानी मुख्य कर्म है।
करण कारक। किसी क्रिया को पूरा करने के लिए आवश्यक साधन होना ज़रूरी है, जैसे प्रियंका ने फूलों से सुंदर रंगोली बनाई। उन्होंने नाव से नदी पार की। कलाकार ने अपनी उंगलियों से रेत पर पूरा चित्र उकेर दिया। यहाँ पर रंगोली बनाने के लिए फूल, नदी पार करने के लिए नाव और रेत पर चित्र उकेरने के लिए उंगलियाँ ज़रूरी हैं। कार्य करने के यही साधन करण कारक कहलाते हैं। इसके परसर्ग से के द्वारा है। अतः कहा जा सकता है, कर्ता जिस साधन की सहायता से कार्य पूर्ण करता है, उसे करण कारक कहते हैं। कभी-कभी करण कारक का प्रयोग भी बिना परसर्ग के होता है, जैसे आँखों देखी बात पर कैसे विश्वास न करूँ? कभी-कभी से परसर्ग का प्रयोग साधन के अलावा अन्य रूपों में भी हो सकता है, जैसे कक्षा में ध्यान से सुनो, वह स्वभाव से ही बड़ी शांत है। धुएँ से कई लोगों का दम घुट गया। संप्रदान कारक। देने के अर्थ में संप्रदान कारक होता है, जैसे वंशिका ने अपने भाई के लिए सुंदर सी राखी खरीदी। नेताजी ने गरीबों को कंबल बांटे। पिताजी ने मुझे या मुझको नया बस्ता खरीद कर दिया। उपर्युक्त वाक्यों में भाई, गरीबों और मुझे या मुझको क्रमशः राखी, कंबल और बस्ता दिए गए हैं, इसलिए ये संप्रदान कारक के उदाहरण हैं। जब किसी को कोई वस्तु सदैव के लिए दी जाती है तो जिसको वस्तु दी जाती है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। संप्रदान कारक के परसर्ग हैं के लिए को। अपादान कारक। अपादान का अर्थ है जहाँ से कोई पदार्थ अलग हो, जैसे गंगा हिमालय से निकलती है, करण साइकिल से गिर गया, डाली से सारी चिड़ियाँ उड़ गईं। उपर्युक्त वाक्यों में हिमालय से, साइकिल से, डाली से क्रमशः गंगा, करण और चिड़ियाँ अलग हो रहे हैं। यह अलग होना ही अपादान कारक है। अतः कहा जा सकता है जिससे कोई वस्तु अलग होती है वह अपादान कारक है। इसका परसर्ग से है। ऊपर दिए गए उदाहरणों में गंगा हिमालय से, करण साइकिल से और चिड़ियाँ डाली से अलग हो रही हैं, इसलिए ये अपादान कारक हैं। अलग होने के अतिरिक्त जिन संज्ञा सर्वनाम रूपों से डरने, बचने, सीखने, लजाने या तुलना करने का भाव प्रकट होता है, वे भी अपादान कारक होते हैं। जैसे मीनू कुत्ते से डरती है, हम गुरुजी से संस्कृत पढ़ते हैं।
संबंध कारक, यह तुम्हारी घड़ी है। मनीष ने कबीर की पतंग काट दी। वह मेरी नानी का घर है। उपर्युक्त वाक्यों में तुम का घड़ी से, कबीर का पतंग से और मैं का नानी से तथा नानी का घर से संबंध प्रकट हो रहा है। यही संबंध कारक है। दूसरे कारकों को छोड़कर संज्ञा और सर्वनाम शब्दों का जो पारस्परिक संबंध है, उसे संबंध कारक कहते हैं। संबंध कारक के परसर्ग हैं का, के, की, रा, रे, री आदि। अधिकरण कारक। यह पुस्तक मेज पर रख दो। मैंने पलंग पर चादर बिछा दी है। दादाजी कमरे में सो रहे हैं। उपर्युक्त वाक्यों में रंगीन पदों से क्रिया के आधार का, यानी क्रिया कहाँ हो रही है, का पता चलता है। क्रिया का यही आधार अधिकरण कारक कहलाता है। अतः कहा जा सकता है, क्रिया के आधार को अधिकरण कारक कहते हैं। अधिकरण कारक के परसर्ग हैं में, पर। समय अधिकरण के साथ में, पर परसर्ग के अतिरिक्त को परसर्ग भी आता है, जैसे मैं शाम को आऊँगी। भैया की परीक्षा दिसंबर में होगी। बस दो बजकर बीस मिनट पर जाएगी। संबोधन कारक। हे प्रभु, हमारी रक्षा करना। अरे मोहन, इस समय कहाँ जा रहे हो? अरे, तुमने तो कमाल कर दिया। उपर्युक्त वाक्यों में रंगीन शब्दों द्वारा किसी को पुकारा या संबोधित किया गया है। यह पुकारना या संबोधन ही संबोधन कारक है। अतः कहा जा सकता है, जिन शब्दों से किसी को पुकारा या संबोधित किया जाता है, उन्हें संबोधन कारक कहते हैं। संबोधन कारक के परसर्ग हैं हे, अरे। हमने सीखा, संज्ञा के एक या अनेक होने का बोध कराने वाले रूप को वचन कहते हैं। वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। वचन की पहचान संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण शब्दों और क्रियापदों से होती है। आदर प्रकट करने के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग होता है। बाल, प्राण, होश, हस्ताक्षर, आँसू, दर्शन आदि का प्रयोग बहुवचन में होता है। कभी-कभी बाल और आँसू शब्दों का प्रयोग एक वचन में भी होता है। समूहवाचक संज्ञाएँ एक वचन में प्रयोग की जाती हैं। भाववाचक संज्ञाएँ एक वचन में प्रयुक्त होती हैं।
कारक संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का वह रूप है जिससे उसका संबंध क्रिया या अन्य पदों से जाना जाए। कारक के आठ भेद हैं: कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। सभी कारकों के विभक्ति चिन्ह होते हैं जिन्हें परसर्ग कहते हैं। कर्ता कारक में ने परसर्ग का प्रयोग केवल भूतकाल की सकर्मक क्रियाओं के साथ होता है। अन्य कालों में कोई परसर्ग नहीं लगता। करण कारक में से चिन्ह का प्रयोग क्रिया के साधन को दर्शाने और अपादान कारक में अलग होने के अर्थ में होता है।